Students, good morning. Class seventh Hindi first twenty three chapter first lecture. बेटा इस चैप्टर का नाम है साथी हाथ बढ़ाना। इसमें एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने से सहयोग की भावना उत्पन्न होती है। इसके बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। हमें यही प्रेरणा दी गई है कि हमें हमेशा मिलजुल कर रहना चाहिए। चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना। साथी हाथ बढ़ाना, इसमें कवि ने ये बताने का प्रयास किया है, लुधियानवी के बारे में बताया गया है कि वहाँ पर कितनी सहयोग की भावना होती है। साथ ही एक दूसरे से कह रहे हैं कि साथी हाथ बढ़ाना, अगर एक व्यक्ति लगातार काम करता रहेगा तो वो थक जाएगा और अगर मिलजुल कर सारे व्यक्ति काम करेंगे तो वो मिलजुल कर काम आसान हो जाएगा। इसीलिए कहा गया कि साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना। अगर मिलजुल कर बेटा काम करते हैं तो सहयोग की भावना उत्पन्न होती है। साथ ही हाथ बढ़ाना, हम मेहनत करने वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया। अगर व्यक्ति मेहनत करता है और मिलजुल कर रहता है, मिलजुल कर सारे काम करता है, तो सागर में भी रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। वो सागर ने रास्ता छोड़ा यानी कि वो कठिन से कठिन काम भी आसानी से कर लेता है। और पर्वत ने शीश झुकाया, बड़े बड़े काम उसके आसानी से हो जाते हैं। हम चाहे तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें, साथ ही हाथ बढ़ाना। अगर व्यक्ति चाहे तो क्या नहीं कर सकता बेटा, मुश्किल से मुश्किल काम भी आसानी से कर सकता है अगर मिलजुल कर करे। अगर एक व्यक्ति एक काम को करता है लेकिन अगर कई एक साथ करते हैं तो वो काम जल्दी हो जाता है और आसानी से हो जाता है और चट्टानों में भी राह बना देता है अगर मिलजुल कर काम करता है तो। मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना। व्यक्ति को मेहनत से नहीं डरना चाहिए और मेहनत से इंसान की तकदीर बदल जाती है। जो व्यक्ति मेहनत करता है, इसमें मेहनत के बारे में बताया गया कि व्यक्ति को मेहनत करना चाहिए, परिश्रम करना चाहिए और इससे डरना नहीं चाहिए। कल गैरों की खातिर की, आज अपनी खातिर करना। अगर कोई काम कल हम दूसरों के लिए कर रहे थे लेकिन आज हमें अपने स्वयं के लिए करना है। अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक। दूसरे के दुख को भी दुख समझना चाहिए और दूसरे के सुख सुख दुख में शामिल होना चाहिए। अपना दूसरे के दुख को अपना दुख समझना चाहिए और सबके सुख दुख में शामिल होना चाहिए। अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक। अगर व्यक्ति नेक की के रास्ते पर चलता है तो वो सच की मंजिल होती है। निस्वार्थ भावना से अगर काम करता है व्यक्ति तो वो अपना मंजिल अपनी मंजिल अवश्य पा लेता है। एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है, जर्रा। एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया। अगर मिलजुल कर बेटा काम करते हैं तो कतरा भी, कतरा क्या होता है? कतरा होता है बूंद। एक एक बूंद भी नदी बन जाती है, थोड़ा थोड़ा से बहुत हो जाता है अगर हम मिलजुल कर काम करते हैं। एक से एक मिले तो जर्रा बन जाता है सेहरा। अगर मिलजुल कर हम काम करते हैं तो जर्रा क्या होता है? अगर हम मिलजुल कर काम करते हैं तो कड़ कड़ जर्रा होता है बेटा, कड़ कड़ में किनारा बन जाता है। सेहरा क्या होता है? किनारा। एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत। राई क्या होती है? बहुत छोटी। एक से एक अगर ए मिलजुल कर हम काम करते हैं, एक साथ करते हैं तो राई भी पर्वत बन जाता है, पहाड़ सा बड़ा बन जाता है। एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत। अगर मिलजुल कर व्यक्ति काम करता है तो वो किस्मत को वश में कर लेता है, जो भी चाहे वो काम वो सिद्ध कर सकता है। साथ ही हाथ बढ़ाना, एक दूसरे को कहते हैं साथ ही हाथ बढ़ाना, हम मिलजुल कर काम करें। बेटा इस कविता से हमें ये शिक्षा मिलती है, ये प्रेरणाप्रद गीत है, इससे हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा मिलजुल कर काम करना चाहिए और एक दूसरे के सहयोग करने की भावना हमारे अंदर उत्पन्न होनी चाहिए। यही संदेश इसमें दिया गया है। अब आप लोग इसकी, इसको पढ़ेंगे और समझेंगे और इसके जो ये शब्द अर्थ हैं ये आप होमवर्क पे लिखेंगे अपनी फेयर नोटबुक में। बेटा आपको ये होमवर्क करना, ये शब्द अर्थ अपने नोटबुक में लिखना और लिखने के साथ साथ आपको लर्न करना है। और अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.